नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं Catchy Technical। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं तो आपको जाति आवासीय और ऑनलाइन करने में बहुत ही परेशानी होती थी। जाति आवासीय आय जो भी आप बनाते थे ब्लॉक से, वो आपको ब्लॉक में जाके अप्लाई करना होता था, या आप आरटीपीएस के माध्यम से आधार नंबर डाल के ओटीपी, अगर आपका लिंक है आधार कार्ड में मोबाइल नंबर, तभी आप उससे कर पाते थे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि e district के माध्यम से, सर्विस प्लस के माध्यम से आरटीपीएस सर्विस प्लस जो है, जो लेटेस्ट में आपका उसमें सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, जिसमें आपको कोई भी आपको ओटीपी की ज़रूरत नहीं पड़ती है और आप घर बैठे उसको अप्लाई कर सकते हैं और उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और उसके लिए आपको ब्लॉक में जाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं, आप e district का यूज़ करके आप, आप घर बैठे जाति आवासीय आय ऑनलाइन कर सकते हैं और सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं कि आप अप्लाई कैसे करें, और पूरी जानकारी इस वीडियो में दी गई है, तो ये वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे कि ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं।
यहाँ पे आपको सूचना देखने को मिलेंगी, नागरिक को आरटीपीएस काउंटर पर जाने की ज़रूरत नहीं है, वे ऑनलाइन माध्यम से आरटीपीएस अधिनियम की सेवाओं प्राप्त कर सकेंगे। ऑनलाइन आवेदन को प्रमाण पत्र आवेदन पत्र के मोबाइल नंबर एवं एसएमएस के माध्यम से डाउनलोड किया जाएगा। ईमेल आईडी और डिजी लॉकर एवं सर्विस प्लस इनबॉक्स द्वारा भेजा जाएगा। इसमें आप ईमेल आईडी या मोबाइल पे जो लिंक आएगा उससे आप अपने जातीय आवासीय आय को डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। यहाँ पे आप डाउनलोड लिखेंगे गूगल क्रोम में आप जाएंगे service online dot Bihar dot G O V dot in एक साइट है आरटीपीएस का। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आप जैसे ही नीचे देखेंगे आपको यहाँ पे मिल जाएगा सामान्य प्रशासन विभाग की आवासीय जाति एवं आय प्रमाण पत्र की सेवाएं। यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन है अंचलाधिकारी स्तर पर, यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन जो है यहाँ पे अंचलाधिकारी स्तर पर यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा, फॉर्म ट्वेल्व। यहाँ पे आपको देख सकते हैं फॉर्म ट्वेल्व है, निवास प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें सबसे पहला ऑप्शन है आपको जेंडर सेलेक्ट करने का। यहाँ पे आप अपना सेलेक्ट कर देंगे, उसके बाद जो भी है आप यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ अप्लीकेंट, जैसे ही आप अपना नाम लिखेंगे उसके बाद स्पेस बटन दबाएंगे, दाहिने साइड में आपका ऑटोमेटिक हिंदी में होते जाएगा। नाम लिखने के बाद स्पेस बटन दबाना ना भूलें, दबाएंगे तभी आपका हिंदी में ऑटोमेटिक यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद नीचे आप देखेंगे कि फादर्स नेम लिखा हुआ आएगा। यहाँ पे अपना नाम लिखने के बाद नीचे फादर्स नेम टाइप करेंगे, जो भी आपका फादर्स नेम है आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो जो भी आपका फादर्स नेम है टाइप करने के बाद नीचे मदर्स नेम दिया है वहाँ पे भी आप टाइप कर सकते हैं। देखिए हमारा यहाँ पे सिंह लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पे नहीं आ रहा, स्पेस देंगे तभी आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक हिंदी में आएगा। तो हम लोग मदर्स नेम यहाँ पे टाइप कर देते हैं, जो भी आपका मदर्स नेम है यहाँ पे टाइप कर देंगे। उसके स्क्रॉल करके फिर नीचे आएंगे, आप देख सकते हैं स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ हस्बैंड, अगर हस्बैंड वाइफ का बन रहा है तो अपना हस्बैंड का भी नाम दे सकते हैं या नहीं भी दे सकते हैं। आवेदक का मोबाइल संख्या बहुत ही ज़रूरी है और आवेदक का ईमेल आईडी बहुत ही ज़रूरी है, जिस पे आपको डाउनलोड करने में बहुत ही आसानी होगी। जो लिंक मिलेगा उससे आप अपने जाति आवासीय आय को डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से भी। तो यहाँ पे अपना उसके बाद स्टेट सेलेक्ट कर देंगे, जो भी आपका स्टेट है, बिहार है तो बिहार के लिए ही आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे आपको पूरी डिस्ट्रिक्ट नहीं मिलेगा, कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट में अभी बाकी है ये डिस्ट्रिक्ट होना। तो आपको यहाँ पे जो भी डिस्ट्रिक्ट शो हो रहा है वही डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे अनुमंडल आपका जो भी है वो सिलेक्ट कर लेंगे। अनुमंडल के बाद प्रखंड आता है, जो भी आपका प्रखंड है वो सिलेक्ट कर लेंगे। अपना प्रखंड सेलेक्ट करने के बाद उसके नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आपको यहाँ पूछा जाएगा स्थानीय निकास या प्रकार। आप यहाँ पे ग्राम पंचायत है, नगर निगम है या नगर परिषद है, नगर पंचायत है, जो भी आप उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे वार्ड नंबर टाइप कर देंगे। अगर वार्ड नंबर है तो आप अपना वार्ड नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे नीचे अपना गांव का नाम सर्च करेंगे। जैसे ही आप अपना गांव का नाम सर्च करेंगे, विलेज पंचायत जो भी है वो सर्च करने के बाद यहाँ पर नीचे आप अपना गांव का नाम लिखेंगे। लिखने के बाद इंटर बटन दबाएंगे तो आपको ऑटोमेटिक वो हिंदी में हो जाएगा। देख सकते हैं आप ऑटोमेटिक हिंदी में हो रहा है, हम लोग इंग्लिश में टाइप कर रहे हैं फिर भी। उसके बाद स्पेस बटन दबा देना है तभी हिंदी में होगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे देखेंगे आपका थाना कहाँ है वो लिख देंगे। आप यहाँ पे आधार संख्या भी डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। उसके बाद आवेदक का फ़ोटो, यहाँ पे आपको अगर फ़ोटो अपलोड करना होगा यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप चूज फाइल पे क्लिक करते हैं आपके सामने कंप्यूटर पे एक अपना फ़ोटो रखेंगे, उसको अपलोड कर देंगे। तो देख सकते हैं हम लोग अपना फ़ोटो अपलोड करेंगे। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद ब्राउज़र में आ जाएंगे। यहाँ पे आप अपना फ़ोटो जहाँ पे भी रखे होंगे जिस लोकेशन पे, वहाँ पे इसको डबल क्लिक करके यहाँ पे अपलोड कर देंगे। देख सकते हैं हमारा फ़ोटो आ चुका है। इसके बाद आप देखेंगे कि निवास का प्रकार, यहाँ पे अस्थायी निवास है तो अस्थायी पे क्लिक कर देना है। उद्देश्य यहाँ पे दिया गया है तो आवेदक का उद्देश्य है, हम लोग को ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है तो हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, इसीलिए आप यहाँ पे आवेदक का उद्देश्य अगर इच्छा है तो आप लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं, टाइप कर देते हैं, रिक्वायरमेंट है इसलिए रिक्वायरमेंट लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको चेक मार्क करना होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर आपको चेक मार्क कर देना होता है। यहाँ पे जैसे ही आप चेक मार्क करेंगे उसके नीचे आप स्क्रॉल करके आएंगे। चेक मार्क करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे आप ऑटोमेटिक ये रूरल अर्बन आ जाएगा लिखा हुआ। उसके नीचे एक कैप्चा बटन आपको दिखेगा, यहाँ पे कैप्चा जो भी है आप उसको टाइप कर देंगे। तो जो भी कैप्चा यहाँ पे दिख रहा है आपको वो टाइप कर देंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कृपया यहाँ पे अपना नाम की शुद्धता की जांच कर लें या अपना मोबाइल नंबर जांच कर लें, ईमेल आईडी जांच कर लें। सारी चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ने के बाद प्रेस ओके बटन पे क्लिक करें। ओके पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ थोड़ा सा टाइम लगेगा प्रोसेस होने में। थोड़ा सा टाइम लगने के बाद आपके सामने ये पूरा लिस्ट आपके सामने आ जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरह का आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे सारी जानकारी जिस जो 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 आपने फिलअप की थी वो सारी जानकारी यहाँ पे आपको शो होंगी। अगर इसमें कोई एडिट करना है तो अभी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो अपना सारी जानकारी को अच्छी तरह से चेक कर ले, अपना नाम, स्पेलिंग वगैरह सारी चीज़ें आप अपना अच्छे से चेक कर लें। देख सकते हैं हम लोग अपना अपना डिटेल्स वगैरह सब चेक कर लेते हैं अच्छी तरह से। सभी सारी चीज़ें चेक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा सबसे नीचे एक अटैचमेंट एनेक्सर लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे अटैचमेंट एनेक्सर लिखा हुआ है, उस पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को अटैचमेंट एनेक्सर पे क्लिक करेंगे तभी ये प्रोसेस आगे बढ़ेगा। तो हम लोग को अटैचमेंट एनेक्सर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम लोग इस पर क्लिक करेंगे कुछ थोड़ा सा टाइम लगेगा आपके पास। यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइम लगेगा, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग रहा है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है, आधार, पैन, निर्वाचन पहचान पत्र, पासपोर्ट, तो कोई भी हम लोग के पास आधार कार्ड है, यहाँ पे चूज फाइल करके अपलोड कर सकते हैं या फिर आप स्कैन करके भी अपलोड कर सकते हैं। तो हम लोग चूज फाइल पर अपलोड करेंगे। चूज पे क्लिक करें चूज फाइल पे, तो हम लोग को यहाँ पे अपना आधार कार्ड रखेंगे कंप्यूटर में, उसके बाद अपलोड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे सेव एनेक्सर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग सेव एनेक्सर पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा प्रोसेस होने में टाइम लगेगा क्योंकि वो डॉक्यूमेंट अपलोड हो रहा है। अपलोड होने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दस्तावेज, डॉक्यूमेंट, आधार कार्ड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ये हमारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से चेक करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट बटन मिलेगा। सबमिट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने लोक सेवा अधिकार बिहार सरकार आवेदन का विवरण आपको रिसिप्ट जनरेट होकर आ जाएगा। आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपके सामने एक रिसिप्ट जनरेट होकर आ चुका है। यहाँ पे आपने जो फॉर्म फिलअप किया था वो सारी जानकारी यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे पूरी अच्छी तरह से आप अपना यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट टू पीडीएफ पे क्लिक करके आप इसको पीडीएफ में भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे एक्सपोर्ट टू पीडीएफ पे, आपके सामने पीडीएफ में डाउनलोड हो जाएगा। इसको सॉल्व करके आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरह का आपका डाउनलोड होगा। इसको आप प्रिंट भी निकाल सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आपका रसीद बहुत अच्छा तरीके से डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पे जो जो आपने फिलअप किया था वो सारी जानकारी यहाँ पे फॉर्म ट्वेल्व में दी गई हैं। तो इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं बिहार के लोगों के लिए।
I hope कि ये वीडियो आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आप लोग को अच्छा लगा ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में आप वहां से हमसे कुछ पूछ सकते हैं। आज तक इतना ही। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज तक इतना ही, धन्यवाद।